क्या आप ये जानना चाहते हैं कि ACL surgery के कितने दिनों बाद आप नॉर्मल चलना फिरना स्टार्ट कर देंगे? अगर हाँ तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिए और आपको सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग आपको बताएंगे कि ACL surgery के कितने दिनों बाद आप नॉर्मल चलना फिरना स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ACL बहुत ही सफल सर्जरी है। ज़्यादातर पेशेंट्स की सर्जरी के बाद रिजल्ट 100% होते हैं। खासकर अगर bioscrew और endobutton की सर्जरी की जाए तो रिजल्ट बहुत ही टेरिफिक रहते हैं और पेशेंट बहुत कम समय में ही नॉर्मल चलने लग जाता है। लेकिन पेशेंट ऑपरेशन से पहले ये जानना चाहता है, हमसे कई बार सवाल पूछता है कि सर मैं कितने दिनों में नॉर्मल चलने फिरने लग जाऊँगा। इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा बेसिक आइडिया देना चाहता हूँ। नॉर्मली जो पेशेंट होता है उसको हम शुरू के पंद्रह दिन वॉकर से चलने की सलाह देते हैं और उसके पैर पर एक नी ब्रेस रहता है जो उसे सिक्स वीक्स लगाना होता है। तो जब आप पंद्रह दिन वॉकर से चलते हैं और उसके बाद धीरे धीरे वॉकर छोड़ते हैं तो शुरू शुरू में आपका कॉन्फिडेंस लेवल कम रहता है, इसलिए वॉकर से आपको चलने में जब आप एकदम से वॉकर छोड़ेंगे तो थोड़ी घबराहट होती है, तो बीस से इक्कीस दिन लग जाते हैं जबकि आप कॉन्फिडेंटली बिना वॉकर के चल सकते हैं। जो नी ब्रेस आपके पैर पे रहता है दोस्तों, वो सिक्स वीक्स के लिए चलते वक्त पहनना होता है। नी ब्रेस का फ़ायदा ये होता है कि वो पैर में अचानक से आने वाले किसी झटके को या चोट को रोकता है। तो नी ब्रेस को पहनना बहुत ज़रूरी होता है, ये एक तरह का प्रोटेक्शन होता है। जब सिक्स वीक्स बाद आप नी ब्रेस छोड़ के चलना शुरू करते हैं तो शुरू शुरू में आपको काफ़ी घबराहट होती है, एकदम से आपको ऐसा फील होता है कि आप गिर तो नहीं जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसा फील हो रहा है तो ये बिल्कुल सामान्य सी चीज़ है, इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। दो से तीन दिन में ही ये घबराहट दूर हो जाती है और पेशेंट डेढ़ जो पैंतालीस दिन या पचास दिन है उसके बाद बिना नी ब्रेस के चल सकता है। जब आप पैंतालीस दिन तक नी ब्रेस के बाद चलना स्टार्ट करते हो तो डेफिनेटली शुरू में एकदम से आपकी चाल बिल्कुल नॉर्मल नहीं होती, लेकिन पंद्रह से बीस दिन यानी दो महीने में ही काफ़ी हद तक आप नॉर्मल चलना फिरना स्टार्ट कर देते हो। इसमें दोस्तों अगर आपकी मेनिस्कस रिपेयर हुई है तो मेनिस्कस रिपेयर में हमें ये ध्यान रखना होता है कि छः वीक तक आप पूरा वजन डाल के नहीं चल सकते। तो अगर आपके मेनिस्कस रिपेयर है या फिर मल्टीपल लिगामेंट की सर्जरी हुई है तो आपकी recovery में थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लग सकता है। अब काफ़ी सारे लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि सर मेरे को दो महीने हो गए, अभी मैं चल रहा हूँ तो मुझे लंच जैसा फीलिंग हो रहा है। तो दोस्तों ऐसा हो सकता है, कुछ लोगों को recovery होने में टाइम लग सकता है। इसकी वजह ये रहती है कि सब लोगों की जो मसल्स की recovery है, जो उनकी नॉर्मल recovery है, वो एक जैसी नहीं होती। फॉर एग्जांपल आप किसी फ़ीवर को ही लीजिए, अगर किसी को फ़ीवर होता है तो वो दो दिन में ठीक हो जाता है, किसी को पाँच दिन में ठीक हो जाता है। हर आदमी का जो बॉडी टाइप है वो अलग है, हर आदमी की जो मसल्स हैं वो अलग है। तो जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है वो है कि आपकी बॉडी की जो मसल्स है वो किस टाइप की है, ये तो आपके कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि जो है वो है। हम उसको किस प्रकार से इम्प्रूव कर सकते हैं ये हमारे कंट्रोल में है। तो इसके लिए जो हमारे यहाँ एडवांस हॉस्पिटल में चीज़ों का ध्यान रखा जाता है वो मैं आपको बताता हूँ कि क्यों हमारे यहाँ के जो पेशेंट्स हैं उनकी recovery काफ़ी फास्ट होती है। पहला तो हम पहले दिन से ही वॉकर से चलना स्टार्ट करा देते हैं, इसलिए हम पेशेंट की जो आदत है वो शुरू से ये डालते हैं कि वो चलना फिरना कर रहा है। काफ़ी सारी जगह क्या होता है कि काफ़ी लंबा रेस्ट करा दिया जाता है, पेशेंट को डरा दिया जाता है कि भाई पंद्रह बीस दिन आपको खड़ा ही नहीं होना, तो उससे घबराहट और बढ़ जाती है।
इसी प्रकार से जैसे कि आपने हमारे बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, क्योंकि bioscrew बहुत ही स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजी है तो अगले दिन से ही हम नी बेंडिंग स्टार्ट करा देते हैं। नी बेंडिंग और ये वॉकिंग जल्दी स्टार्ट कराने का फ़ायदा ये रहता है कि जो पेशेंट की जो मसल्स है, स्पेशली क्वाड्रिसेप्स मसल है, हैमस्ट्रिंग मसल्स है, वीएमओ मसल्स है, पटेला ट्रैकिंग है, ये काफ़ी जल्दी नॉर्मल हो जाती है, जिसकी वजह से आदमी डेढ़ से दो महीने में ही काफ़ी हद तक नॉर्मल चलने लगता है। कुछ लोगों को 15-20 दिन एक्स्ट्रा टाइम भी लग सकता है। लगभग ढाई महीने के आसपास हम पेशेंट को स्टेयर्स भी पूरी क्लाइंबिंग करने की आज़ादी दे देते हैं और तीन महीने में वो स्टेयर्स भी चढ़ और उतर सकते हैं। अब दोस्तों, इसमें कोई फिक्स टाइमिंग नहीं हो सकती, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बॉडी टाइप के हिसाब से आपको ये डिफरेंट हो सकता है। तो आपको कब चिंता की आवश्यकता होती है? दोस्तों, अगर आपकी सर्जरी को तीन चार महीने हो गए हैं और उसके बाद भी अगर आप नॉर्मल चलते हैं तो आपको थोड़ा अजीब लगता है, तो आप अपने डॉक्टर से कांटेक्ट कर सकते हैं और एक्सरसाइज का नया टाइमिंग चेंज कर सकते हैं। हो सकता है कि कुछ एक्सरसाइज या मसल वीकनेस की वजह से आपको चलने में दिक्कत आ रही हो। अगर आपको अपने यहाँ पे डॉक्टर से हेल्प नहीं मिल पा रही तो हमारे व्हाट्सएप ACL हेल्प प्रोग्राम को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें निर्धारित शुल्क देकर आप हमसे सभी तरह की एक्सरसाइज सीख सकते हैं। दोस्तों, मैंने आपको कई बार ये वाली बात अपनी वीडियोस में बताई है कि जो ACL surgery है इसमें डॉक्टर का रोल थर्टी परसेंट है और सेवेंटी परसेंट रोल एक्सरसाइज का है। अगर आप बहुत अच्छी एक्सरसाइज करते हैं तो अगर आपकी सर्जरी में पाँच सात परसेंट कुछ ऊपर नीचे भी हुआ है तो एक्सरसाइज से उसे कवर अप कर सकते हैं। लेकिन आपने अगर हंड्रेड परसेंट बेस्ट सर्जरी भी करा ली लेकिन आप एक्सरसाइज नहीं करते, आप बार बार डॉक्टर को यही कहते रहते हैं कि सर मुझे दर्द है, मुझे सूजन है, मैं नहीं कर सकता या मुझसे नहीं हो पाएगा, तो फिर आपके डॉक्टर चाहकर भी आपकी हेल्प नहीं कर पाते। इसलिए आपको एक्सरसाइज को बहुत फोकस होना पड़ेगा। मैंने जिन जिन पेशेंट्स की बहुत अच्छी recovery देखी है उसमें एक बात नोटिस की है कि वो दर्द और सूजन के मामले में बहुत पक्के होते हैं और वो जैसे जैसे डॉक्टर उनको बताते हैं वैसे वैसे बल्कि उससे भी ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, मसल्स को मजबूत करते हैं। अगर आपकी मसल्स मजबूत हो जाती है तो अगर ACL हल्का फुल्का ऊपर नीचे भी हो तो आप कवर अप कर सकते हैं। तो इसलिए मेरा फोकस यही रहेगा कि अगर आपको एक्सरसाइज की मदद आपके डॉक्टर से नहीं मिल पा रही तो आप हमारे व्हाट्सएप ACL हेल्प प्रोग्राम को ज्वाइन करिए। अगर आप खुद नहीं कर पा रहे तो किसी फिजियोथेरेपिस्ट की, अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट की मदद लीजिए और एक्सरसाइज चालू करिए। दोस्तों, अगर आप अच्छी एक्सरसाइज करेंगे तो मेरे ख्याल से ऑन एन एवरेज पेशेंट दो से ढाई महीने में काफ़ी हद तक नॉर्मल चलना फिरना स्टार्ट कर देता है। अगर मल्टीपल लिगामेंट इंजरी है तो हाँ, उसको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लग सकता है। तो दोस्तों, ये एक वीडियो था इस बारे में जानने के लिए कि ACL के कितने दिन बाद आप नॉर्मल चलना फिरना स्टार्ट कर देते हैं। क्या आपके भी ACL से जुड़े कोई सवाल हैं जिसके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे, तो या तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर हमारे ऑनलाइन कंसल्टेशन की सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। अगर आप कोविड में कहीं जा नहीं पा रहे तो आपको घर बैठे ही सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। नमस्ते दोस्तों।